देखो नारत बातुनी आए अब इसमें बिलकुल नहीं बोलना कुछ नहीं बोलेगा आरे बोलो ना कुछ नहीं बोलोगे बोलता क्यों नहीं प्रभू बोलता हूं तो बोलते हो चुप बेटो चुप बेटो तो कहते हो बोलो अरे प्रभू आखिर करू तो क्या करू प्रभू नारायन ने मुझे अपने सामने देखा और कहा प्रभू अब तो आपने कहा कि प्रभू नारायन आके बंद करके ध्यान मगन थे तुमने आपको दीखा कर मनकी आखों से चिंगु मनकी आखों से प्रभू नारायन ने कहा क्या कहा मैं अत्यांत प्रसंद तब होता हूं जब मुझे देखते हैं जब मेरे भक्त प्रसंद होते हैं, पर मैं अत्यंत दुखी तब होता हूँ जब आपको देखते हैं जब मेरे भक्त दुखी होते हैं और आप प्रसंद हो जाते होंगे चिंगु, ये तुम सुदर्शन की बोली में क्यों बोल रहे हो प्रभू, पीछे मुण कर लो दर्शन, देखो खड़े हैं सुदर्शन अरे? प्रणाम मित्र सुदर्शन, प्रणाम शेशनाग प्रणाम प्रणाम परन्तु ये आप क्या कह रहे थे मित्र सुदर्शन मेरे प्रभु अगर दुखी होंगे तो मैं कैसे प्रसन्य हो सकता हूँ दर्शन नारद परम भक्त है नारायन के इस बात को तो सब भी जानते हैं नारायन, नारायन, नारायन क्या है? प्रभु, ये दोनों आपको चनिक जाड पिचना रहे अरे मेरे चने बरावर चिंगू, चुपकर मित्र सुदर्शन, मित्र सेशनाग हाँ तो क्या कह रहे थे आप? सेशनाग? रभु नारायन, क्या कह रहे थे नारद के बारे में? ये ही कि नारद जो है भग्त नहीं क्या? भग्त नहीं है यानि भगवान है भगवान भगवान मेरे भगवान ने मुझे भगवान कहा नहीं नहीं ये असत्य देखा शेषनाग हमने कहा था ना नारद हमारी बात को असत्य ही मानेंगे ठीक है जैसी आपकी इच्छ मत मानिए चलिए शेषनाग अरे नहीं नहीं रुकिए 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 अवश्य कहा होगा और क्या कहा मेरे प्रभू ने बताईए ना नारायन कहते है नारत मुनी महागुनी नारत मेरी परचाई है जिनकी भक्ती मुझे भाई है सर्वगुन संपन है नारत मेरे रिदय स्पंधन है नारत अब मैं खुदर्शन कहता हूँ आप नारायन तुल्य है आप देवरशी नहीं आप भगवान है आप आदर्निय है आप पूजनिय है हमको यह कहते हैं कि आप का भी मंदिर होना चाहिए नारायन और भोलेनात के प्रित्वी पर अंगिनत मंदिर है और अंगिनत भक्त भी है नारत के भी भक्त होंगे इनके दर्शन नहीं कर पाते होंगे हां क्यूंकि प्रित्वी पर नारत का कोई मंदिर नहीं है ना आपका भी मंदिर होना चाहिए हां आपका भी मंदिर होना चाहिए कोगा अवस्य होगा नारद का मंदर अवस्य होगा नारायन नारायन सभी खग आपको याद कर रहे हैं प्रभू अब प्रभू कहां और किस ने पने पास जाएंगे सत्यवचन माते सत्यवचन कहां- Gegenर्थ त्रभु नारायन जो देखो भगवान विष्णु और उनके अवतारों की फूजा करता रहा हुआ हमें भी तो कोई श्रिया मिलना चाहिए कि नहीं प्रभु मैंने क्या किया कुछ नहीं नारद जो कहना है विस्तार पूर्वक कहो प्रभु आपसे कहूं या नारायन आपसे मुझसे कहो नारद अफऑ बोटामू बडी बात प्रभु परंतु आप जितना लोग कल्यान का कारे करते हैं उतना तो मैं भी कड़ता हूं क्या नारद ग्या कहा आप ने, हमने सुना नहीं मैं वो मुट दूर्व करते है तो हितना तो मैं भी करता हूँ आप जैसे मैं भी भक्तों की समस्याएं हल करता हूँ प्रच्वी पर यदि आपके भक्त है तो मेरे भी भक्त है तो आपका यदि मंदिर है तो मेरा भी होना चाहिए हाँ, ना, हाँ, ताकि मैं भी अपने भक्तों को आशिरवाद दे सकूँ, आपकी तरह उन पर प्रसंद हो सकूँ, नारद, प्रभू, नारद की बादों पर ध्यान पूरवक विचार करके ही उत्तर दे, हाँ, नारद, हमें थोड़ा विचार करने का समय दीजिए, समय प्रभ समय को अपने साथ लेकर चलने वाले महा प्रभू, आपको समय की क्या वश्रकता प्रभू, हाँ, बोल दीजिए, नारद, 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 आपको मुझे आशिरवाद देना ही होगा, नारद, हमारा आशिरवाद तो सदैव आपके साथ है, नारद, हमारा आशिरवाद तो यदि इस बार मेरा मंदिर नहीं बनाना? मैंना? समाधी ले लूँगा? क्या? परंतु क्यों शक्य नहीं है नारत का मंदिर माते? नारत, मंदिर तो मेरे भी कम है और जो बच्चे हैं, उसमें भी सरस्वति की पूजा कम और लक्ष्मी की अधि होती है माते, बात को क्यों भटकाते? चर्चा आपके नहीं मेरे मंदिर की हो रही है और जब तक मंदिर होगा ही नहीं तो भक्त कहा है आते? वो तो आपके यूही दर्शन कर लेते हैं आते जाते माते, मैं भी वो सब कुछ करना चाहता हूँ जो मेरे प्रभू नारायन करते है अच्छा तो तुम्हे कां करो अपने पिता ब्रह्मदेव से बात करके देखो अरे नहीं नहीं पिता श्रीन नहीं वो मेरी एक ना सुनेंगे उल्टे मुझे ही कहेंगे मैं तुम्हे श्रऑख बेता हूँ मैं अपने मंदिर बनवाना चाहता हूँ वो बिना मंदिर के ही मुझे पत्थर की मूरत बना देंगे माते हा एसा हो सकता है क्या शुप्षू さ क Hornay Not even नहीं नहीं मैं ऐसा होने नहीं दूंगी हा पर नारद एक बात बताओ इस प्रित्री पर पुरामदेव के कितने मंदिर है केवल एक वो भी पुषकर में माते अगर पिताशरी ने जिद्ध की होती तो आज घोलेनात और प्रभु नारायन की तरह उनके भी जगा जगा मंदिर होते और मैं यह नहीं चाहता हूं कि यह प्रित्रिया मेरे प्रभु के संतानों के साथ आगे बड़े संतान नारद तुम्हारी संतान तुम तो बाल ब्रमबचारी हो ना हां हां माते मैं बाल ब्रमबचारी मेरी नहीं कोई संतान बस एक शैतान तो मैंने ऐसा कफा कि मेरे प्रवु नारदगी न साथ फेरे लिए और वो बिवाही थे हाँ हाँ तो लोग क्या कहेंगे कि नारद को एक भी मंदिर नहीं है हाँ तो नारद क्या जवाब देंगे हाँ कोछ जवाब नहीं दे पाएंगे नारद तुम्हारे मंदिर तो होने ही चाहिए हाँ हाँ नारद हम सब आपकी बात से सहं मत हैं और आप देखना नारायन भी मान ही जाएंगे प्रभूच आपको पता भी है के मंदिर होता का है ये प्रश्ण तुम नारदमुनी से पूछ रहे हो प्रभू, आपको कोई दिखाई दे रहा है क्या? चिंगू, मैं बताता हूँ तुझे कि मंदिर क्या होता है हाँ, बताईए मंदिर वो जगा होती है जहाँ पर भगवान को बिना मांगे और चपन भोग खाने को मिलते हैं राजाओं के आभूशन, जरीदार श्रिंगार भजन, कीर्तन, भक्तों की पुकार बार-बार लगातार और भक्तगर हमेशा गिडगडाते रहते और बोलते रहते हैं, ब्रभू, मेरे घर में खाने को नहीं है धान मेरे बेटे का पढ़ाई में नहीं लगता ध्यान मेरे बीवी के शरीर में नहीं है जान मुझे लगता है मुझे में नहीं बचे अब कोई पराण ये होता है मंदिर अच्छा, ये होता है मंदिर, मेरा भी बनाएगा, मक्त गण आएंगे, प्रभू नाराद, ये देख, मक्त पुकारने भी लगे, पूरी सबजी लेकर आते ही होंगे, प्रभू, वो नहीं है, शिरिखंडला है, नहीं प्रभू, सुधर्शन आए है, देखे, नाराद जी, प् आपको, अभी क्या भी बुलाया है, एक शन, मित्र सुधर्शन, आपको कितनी बार का ऐसे गोल-गोल करतान मत भूआ करो, मोच आजाएगी, दूसरी कहां से लगवाओगो, जोगजी, नहीं नहीं आपके बुलाया, तू बता रहा है, पूछ रहा है, ये डरा रहा है, पू तू है मेरे, तो रभू बुलाएंगे, तो भक्त चले आएंगे, देखो नारत बात तूनी आए, एक बार फिर सोचलो नारत, नाराया, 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 प्रभू, आप तो मेरा स्वभाव जानते ही है, एक बार जो मैंने निर्णे कर लिया, तो समझो कर लिया, ठीक है, यदि आपको भगवान बनना इतना सहज लगता है, तो हम एक समझोता करते हैं, समझोता है, हाँ, चाहिए, कुछ समय के लिए आप हमारे भग्तों के बीच जाकर उनके कश्टों का निवारंग कीजिए, और उनके दुखों को दूर करने के लिए, कोई उपाए या उचित मार्ग बताईए, मैं? जीक ही तो है, जैसे जैसे भग्त हम से अधिक आप पर विश्वास करते जाएंगे, आपके मंदिर स्वेम बनते जाएंगे, और फिर, अभी लोग तुमेह नारत भगवान के नाव से फूछने लगेगे. मैं? नारत भगवान? हाँ. बोलो नारत, उमेह स्विकार है. स्विकार, नारायन ना. ओम नमज szivai, ओम नमजει बोले, नात, बोले, नात, मैं कई वर्षों छे आपकी तपस्या कर रहा हूँ, आपकी पुझा अर्च, ना आनाद ना कर रहा हूँ, बोले, नाध, आप प्रसंद नहीं नहीं हो, पर मैं आज आपको प्रसंद करके रहूंगा प्रभु, मैं यहां ब नावति में कोई धोठ है तो मुझे कहिए और ये कहने के लिए भी आपको यहाँ आना पड़ेगा और मैं आज आपको यहाँ बुलाकरी रहूंगा भोले नाज बुलाकरी रहूंगा यदि आज आप प्रसंद नहीं हुए तो मैं तो मैं तो मैं इस श्रिव निंग पर अपना कहिए महादेव परिक्षा की घड़ी आ गई दोसरों की परिक्षा लेने वाले स्वयम महादेव कि कौन परिक्षा ले रहा है वो देखो एव्का भक्त आपको पुकार रहा है हाँ तो नारदो नारदो मेरे प्रभु आपने मुझे पुकारा नारद आपी का नाम है ना जी प्रभू तो मैंने आप ही को फुका रहा है नारद महादेव का भक्त उन्हें पृत्वी पर फुकार रहा है जी समझोते के अनुसार आपको वहाँ जाना है और उनकी कष्टों का निवारण करना है सही कहान है बोली ना अवश्य नारद ताकि मेरे उस भक्त के मन में आपके प्रतिश रंधा उच्पन्न हो और वो आपका गुणदान करे ताकि आपके भी मन्दिर बने ताकि सर्वत्र आपकी भी जैजेकार हो जाइए नारद महादेव के भक्त के कष्ट का निवारण कीजिए उन्हें उचित आशिर्वाद दीजिए उन्हें वर्दान दीजिए जाइए जी प्रभू आज्या दीजे प्रभू नारायन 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 प्रभू उठो बालक प्रभू आगये मैं आ गया हूँ मनोहर तू यहां क्या कर रहा है कौन मनोहर अरे बहरू पीए नाओ की नावटंकी में नारद बना फिरता यहां भी नारद का भेश लेके आगया मीना वजाते मैं स्वयम नारद मुनी हूँ बालक होलेनात ने मुझे तुम्हारे कष्ट हर ने भीजा है किया है कहां देवों के देव महा देव और कहां देवों की यहा से वहां करने वाले नारद देव मुझे तपस्या करने दो तभी वर्दान मिलेगा न रिको करो कहां जा हरे लिए मैं आया हुना तुमें वर्दान देने के लिए mm मैं दूंगा बर्दान मांगो ना मुझे तपस्या करते हुआ मुझे मांगो ना नाड़त वह देव औरशी नाड़त वह हँआ का ठाकर कि थिखाओ फोकरए ना इसे कौन करता है यह हर देवता करते है चरो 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 तेखना है न तुम्हें ये लो नारायन नारायन वह नारत मुझे विष्वास हो गया कि आपी देवर्शित नारत हो तो मांगो किया वर्दान जम्रूत्य दीजिए अपार धन दीजिए प्रभू अपार धन दीजिए मैं तुम्हें देता हूं कि तुमbons धी धनवान बन जाओगे इतना अधन होगा तुम्हारे पास की खार्च करने पर भी समात नहीं होगा तथास्त बगवान नारत की जै प्रभू कुछ देखा आपने देखा भोले नात को देखा फिर आपको देखा और फिर देवी पार्वती को भी देखा प्रभू मेरे कहने का ताथ पर ये है कि नारत के चमर्कार को देखा आपने हाँ देखा ना देखा ना देख रहा हूं अब होले नाज नारद ने आपके भक्त का विश्वास जीत लिया नारायन, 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 मेरा भक्त मुझे पुकार रहा है तो प्रभू, नारद को भेज दीजिये नारायन, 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 नारायन मेरे प्रभू समाधी में लीन है इसलिए तो मैं आया हूँ बोलो तुम्हें क्या चाहिए प्रभू मेरे दो बेटे और दो बेटिया है ये तो अच्छी बात बेटिया शादी के लायक है ये तो और भी अच्छी बात है और बेटे घर से निकाल देने के लायक है ये तो सबसे अच्छी बात नहीं नहीं ये तो अच्छी बात नहीं है नहीं प्रभू यही अच्छी बात है क्यासे? दोनों कुछ नहीं करते प्रभू मुझे अपार धन दीजिए ताकि मैं अपनी बेटियों का विभा करा के उन्हें विदा कर सकूँ और उन में से बेटों को कुछ देकर अपने घर से विदा कर सकूँ अपार धन भोले नाथ के भक्त को भी धन ही दिया था क्या सोच रहे प्रभू? एक शटड़ इसे मैं सुझाव देता हूँ सुनो बालक तुमसे कह रहा हूँ प्रभू, मैं बालक नहीं, मैं तो बड़ा हूँ भगवान के सामने सभी भक्त बालक ही होता है बालक? तुम्हारी पत्नी कहा है? नारायन! नारायन! नहीं, प्रभू, वो अधिकतर अपने पिताजी के घर रहती है बहुती सुख संपन परिवार की एकलोथी बेटी है ना? नारायन! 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 फिर तो उपाय मिल गया! किया प्रभू? हर बेटी का अपने पिता की संपत्ती पर हिस्सा होता है तुम अपने ससुर से अपनी पत्नी का हिस्सा मांग लो और संपत्ती से अपनी बेटियों का विवा करा दो और अपने बेटों को भी कुछ दे कर घर से विदा करा दो वाँ! प्रभू! आप उत्तम हो! आप महान हो! परन्तु मेरे दिमाग में ये बात क्यूं नहीं आई? क्यूंकि तुम नारद नहीं हो जाओ भक्त जाओ मेरी भक्ती करो सदा सुखी रहोगे नारायन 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 खोड़कर खोड़कार मुड़के अबन तरगमा ! मँट़के अबनाई? थे प sulfurडा है। अरशल्म और यदी ईए अर만 खोड़के प distortion पनि आहिं जल्म झाल झाल